Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप प्राइस अलर्ट जो है धन पे कैसे डाल सकते हो। तो देखिए, जो प्राइस अलर्ट है उसको सेट करने के लिए कई सारी चीज़ें, थोड़ी सी आपको मैं डिटेल में चीज़ों को समझाऊंगा, तो वीडियो को पूरा ही देखिएगा। जो बाकी मैंने देखा यूट्यूब में वीडियो वो थोड़ा आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन है, तो मुझे लगा कि आपके लिए जो है पूरा इन्फॉर्मेशन लाना चाहिए। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो प्राइस अलर्ट है आपको मिलेगा कहाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेल आइकन है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी सेट किया था, तो एंजल ब्रोकिंग का जो है ये प्राइस आज आया था 935 के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे प्राइस अलर्ट का सारा नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल गया। और अगर आपके पास अभी धन का अकाउंट नहीं है, आप सोच रहे हो ओपन करने का, तो जल्दी से ओपन कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे जो है इसका ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे जो है इसका अकाउंट ओपन कर सकते हो। टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको 1 रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, जैसे ट्रेडिंग व्यू का प्रीमियम जो है पूरा जो आपको पेड में मिलता है, बट यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। और कई सारी चीज़ें हैं इस वीडियो को मैं जो मैंने डिटेल में बनाया है, आप चाहे तो उसको देख सकते हो। आई बटन पर भी आपको वो वीडियो शो हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो जो हमारा होम पेज है, आपको सबसे पहले वहाँ पे जाना पड़ेगा, या फिर आप क्या कर सकते हो, कोई भी स्टॉक है यहाँ पे आप लेफ्ट साइड देख सकते हो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है ट्रेडिंग व्यू पे। तो यहाँ पे मैं बस आपको एग्जांपल दिखाने के लिए मैं आपको लेके चल रहा हूँ ट्रेडिंग व्यू पे। तो यहाँ पे देखिए, सपोज मान के चलते हैं कि यहाँ पे मेरा कहीं पे रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये जो है 655 के आसपास मान लीजिए मेरा रेजिस्टेंस है, और मान लीजिए मेरा जो सपोर्ट है वो 593 के आसपास है। तो देखिए करंट मार्केट प्राइस अभी 633 है। तो कभी भी ऐसा गलती मत कीजिएगा, ये चीज़ें कोई बताता नहीं और कहीं पे भी एक्सप्लेन नहीं हुआ प्राइस अलर्ट के हिसाब से, बस उन्होंने खाली एक बोल दिया कि यहाँ पे आप प्राइस अलर्ट ऐसे ऐसे लगा सकते हो। पर देखिए प्राइस अलर्ट लगाने का भी एक सही तरीका होता है, आज मैं वो सही तरीका आपको मैं बताऊँगा। तो देखिए अभी 633.45 करंट मार्केट प्राइस चल रहा है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि जैसे ही प्राइस, हमेशा देखिए प्राइस एक्शन का क्या होता है, देखिए प्राइस एक्शन क्या होता है ना, आप जब एक पर्टिकुलर रेंज को आप जब पकड़ लेते हो कि कहाँ से रेजिस्टेंस होगा, कहाँ पे सपोर्ट होगा, तो ये जस्ट एग्जांपल के लिए मैं बात कर रहा हूँ कि आपके पिछले एनालिसिस जो है उसके हिसाब से आपको लगता है कि इस बार जो है 655.25 पे हमारा एक रेजिस्टेंस जोन बनेगा, ठीक है, और सपोर्ट जोन बनेगा 593.35। तो इसको लगाने का सही तरीका क्या है कि कभी भी आप जो है यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट इसको ट्राई मत कीजिएगा कि मैं जो है पॉइंट टू पॉइंट रखूँगा प्राइस अलर्ट और जो है जब प्राइस यहाँ पे आएगा तो मैं वहाँ पे बाय करूँगा। तो ये बहुत ही गलत तरीका है प्राइस अलर्ट लगाने का। प्राइस अलर्ट लगाने का सही तरीका होता है कि देखिए 655 पे अगर आपने यहाँ पे मार्क किया तो इसका मतलब कि आपने सेल भी 655 पे ही करना है। अगर आप यहाँ पे 655 पे ही उसको प्राइस अलर्ट लगाओगे तो आप सेल जब करोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी प्राइस जो है डाउन आ चुका होगा। इससे क्या होता है कि आपने जो पहले ही आरआर को कैलकुलेट करके रखा होगा वो आरआर आपका गड़बड़ा जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि इसके जस्ट थोड़े से नीचे, यानी कि 655 है, यानी कि 5-6 रुपया नीचे जो है यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। मान के चलो 650 जो है हमें यहाँ पे प्राइस अलर्ट लगाना है सेल के लिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, लुपिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको लेफ्ट क्लिक करना है। लेफ्ट क्लिक क्या करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का व्यू नजर आएगा। आपको डायरेक्टली क्या करना है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिखाएगा सेट अलर्ट, सेट अलर्ट पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेट टाइप, यानी कि आपको कौन से टाइप पे प्राइस अलर्ट सेट करना है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि एक्यूरेट अगर प्राइस आपको रखना है तो यहाँ पे प्राइस को सिलेक्ट करोगे। अगर आपको कुछ परसेंटेज चेंजेस के हिसाब से लगाना है कि कितना परसेंट के जो करंट मार्केट प्राइस अभी चल रहा है उसके कितने परसेंट के हिसाब से ये करना चाहिए, ठीक है। आप अगर लगता है तो आप इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। बट इसको सेट करने के बाद आप यहाँ पे जो है प्राइस को एडिट नहीं कर पाओगे। प्राइस को जो है एक्यूरेट सेट करने के लिए आपको इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो क्या है, ये डिसेबल हो जाएगा, ये एनाबल हो जाएगा। अब ये जो टारगेट प्राइस है ये दोनों के लिए ही यूज़ होता है, चाहे वो सपोर्ट के लिए हो या रेजिस्टेंस के लिए हो। तो हम यहाँ पे एक ही स्टॉक का दो बार हम लोग जो है प्राइस अलर्ट सेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कैसे सेट करना है। तो देखिए आपको पहले जो है यहाँ पे अगर मान के चले कि यहाँ पे अभी जो है बुलिश ट्रेंड अभी चल रहा है या बुलिश अभी मोमेंटम चल रहा है लुपिन में, तो आपको लग रहा है कि 655.25 पे आपको यहाँ पे एंट्री करना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 655.25 के जगह 650 पे, जैसे कि मैंने आपको पिछले टाइम थोड़ा देर पहले बताया था कि यहाँ पे 650 पे आप एंट्री सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, 650 टाइप करके यहाँ पे सेट प्राइस अलर्ट मार दूंगा। देखिए ये मैंने प्राइस अलर्ट को दे दिया है। सिमिलरली आप क्या करेंगे, अब आपको अगर लगता है कि मार्केट अगर यहाँ से नीचे जाएगा तो मेरा जो है सपोर्ट लेवल ये होगा 593.35, तो उसको लिए भी हम लोग क्या करेंगे, अगेन हम जाएंगे सेट अलर्ट, जो कि अभी हम सपोर्ट के लिए लगा रहे हैं कि प्राइस अभी यहाँ पे अगर आएगा 593 तो इस प्राइस पॉइंट पे तो मैं इस पे प्राइस अलर्ट सेट नहीं करूँगा। मैं क्या करूँगा, 600 पे इसको सेट कर देता हूँ ताकि मुझे सफिशिएंट टाइम मिल जाए कि मैं पहले ही रेडी हो सकूँ कि मुझे जो है अभी जैसे ही ये हिट करेगा मुझे रेडी हो जाना है बाय करने के लिए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेट प्राइस अलर्ट पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे कुछ आपको इस तरह का जो है मिल जाएगा। तो अगर अभी आपको देखना है कि आप कैसे यहाँ पे चेक कर सकते हो कि आपने कौन सा कौन सा प्राइस अलर्ट लगा रखा है, तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम जाएंगे यहाँ पे जो आप प्राइस अलर्ट देख सकते हो, प्राइस अलर्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। प्राइस अलर्ट में आप देख सकते हो कि लुपिन का मैंने जो है अलग अलग टाइम पे अलग अलग प्राइस पे जो है यहाँ पे, I mean time तो नहीं, अलग अलग जो प्राइस पे यहाँ पे जो है मैंने सेट कर दिया है। इससे जो है जब भी देखिए डायरेक्शन जो है ये एक रेजिस्टेंस है, ये एक सपोर्ट है, तो ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट कर लेता है। तो इस तरह का आपको जो है प्राइस अलर्ट सेट करना है और ये प्राइस अलर्ट आपको मिलेगा, नोटिफिकेशन आपको ऐप पे मिलेगा और इनका जो है ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे मिलेगा। तो बस ये था, इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप जो है मेरे प्रीमियम ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन पे आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा लिंक, वहाँ पे आपको डायरेक्टली ये अकाउंट आपको ओपन कर लेना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और हाँ, जिन्होंने ओपन कर लिया है तो उनको मेरे तरफ से एक लिंक गया है टेलीग्राम का, आप चाहे तो वहाँ से भी डायरेक्टली क्लिक करके मेरे ग्रुप में जो है ज्वाइन हो सकते हो। तो गाइज़ मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। गुड बाय दोस्तों, टेक केयर।